अगर आप ये सिर्फ एक सीक्रेट स्ट्रेटेजी Chemistry के लिए स्पेसिफिकली OUAT UG 2024 में फॉलो करते हो, तब आपको OUAT UG में Chemistry पोर्शन में 60 प्लस लाने से कोई नहीं रोक सकता। इसलिए ध्यान से एंड तक ही देखना, क्योंकि half knowledge is more dangerous. Hello friends, मेरा नाम है गौतम और आप सभी को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में, जहां पर होता है सिर्फ और सिर्फ टू द पॉइंट बातें और कुछ बकवास बातें नहीं। तो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे OUAT UG 2024 के लिए स्पेसिफिकली Chemistry पोर्शन में कैसे हम इजीली इस डेढ़ महीने में 60 प्लस ला सकेंगे, कैसे हम हमारा जो टारगेट है वेटनरी, एग्रीकल्चर, जो भी आपका टारगेट है इजीली क्रैक कर सकेंगे। क्योंकि आप सभी को पता होगा OUAT UG में फिजिक्स और Chemistry कंपलसरी है, यानी कि फिजिक्स में और Chemistry में अगर आप टॉप स्कोर करते हो आपका सिलेक्शन तो पक्का है। इसलिए ध्यान से सुनो जो मैं बता रहा हूँ, ओके। और हाँ, वीडियो को एंड तक ही देखना, क्योंकि एंड में सिलेक्टेड चैप्टर, पीडीएफ सब कुछ बताऊंगा और कुछ सीक्रेट स्ट्रेटेजी है वो भी डिस्कस करूंगा, ध्यान से ही देखना। अगर आप सीरियस हो तभी देखो, वरना आप अभी से छोड़ के जा सकते हो, ओके। अभी बताता हूँ Chemistry के लिए मार्किंग प्रोसेस क्या है 2024 में। देखो, फिजिक्स और Chemistry में इस बार 66 क्वेश्चन आएगा। आपके लिए गुड न्यूज़ ये है कि 66 क्वेश्चन जो भी आएगा उसमें अगर आप गलत करते हो आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी कि अगर आप सही करते हो तब आपको एक मार्क मिलेगा, अगर आप गलत करते हो तब आपको there is no negative marking, ये बात ध्यान में रखो, ओके। और हाँ, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ कि हर साल OUAT UG में थोड़ा बहुत syllabus, salary, exam pattern, smart strategy, यानी कि फिजिक्स के लिए क्या सिलेबस पढ़ना चाहिए, Chemistry में क्या पढ़ना चाहिए, क्या छोड़ना चाहिए, हर साल चेंजेस होता है। मैं उनके लिए डेडिकेटली वीडियो बना चुका हूँ, बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत रिसर्च करके बनाया हूँ। जाकर नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वन बाय वन देख लेना, ताकि आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होके इजीली आप डेढ़ महीने में क्रैक कर सको। क्योंकि आपको ये कॉमन सेंस लगाओ, क्या डेढ़ महीने में दो साल के सिलेबस कवर करना आसान है? ये खुद से पूछो। एक चैप्टर पकड़ो, अगर आप Chemistry में एक चैप्टर स्ट्रक्चर ऑफ एटम पढ़ोगे ना, अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर करोगे, क्लास लोगे ना, तो आपको लगेगा मिनिमम फाइव, फाइव डेज, ओके। इसलिए अभी आपको क्लासेस के पीछे भागने की जरूरत नहीं है, स्मार्ट स्ट्रेटेजी वो जरूरी है। वो क्या है बताऊंगा, ध्यान से सुनेगा। नेक्स्ट है how to top in Chemistry। देखो, Chemistry हो, फिजिक्स हो, या फिर बायो या फिर मैथ, स्पेसिफिकली डेढ़ महीने में या फिर दो महीने डेढ़ महीने आपको पता होगा ट्वेल्थ आने के बाद या फिर जो भी ड्रॉपर है उनको ये भी पता होगा कि डेढ़ महीने, दो महीने या फिर तीन महीने में दो साल के सिलेबस कवर करना कितना ज़्यादा टफ है।
टॉप करने के लिए दो ही तरीका है, एक है हार्डवर्क, दूसरा है स्मार्ट वर्क। हार्डवर्क क्या है ध्यान से सुनो। हार्डवर्क करने में आपको Chemistry का जो भी इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जितना भी सिलेबस है, जितना भी चैप्टर है, उन सभी सिलेबस, उन सभी चैप्टर को वन बाय वन पढ़ना है, वन बाय वन एमसीक्यू लगाना है, तो अभी आपका इजीली 66 में से 65 या फिर सिक्सटी फोर, 64 आ ही जाएगा। लेकिन आपके पास अभी क्या है, इतना टाइम नहीं है, ये ध्यान में रखो और अपना कॉमन सेंस लगाओ। आपके पास अभी है स्मार्ट वर्क करने का, यानी कि लिमिटेड कंटेंट, लिमिटेड चैप्टर पढ़ना है ताकि आपका 66 ना हो, लेकिन आपका जो टारगेट है यानी कि वेटनरी, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री, फिशरी में आपका इजीली सिलेक्शन हो सके, इजीली 60 प्लस ला सकोगे। ओके, तो, तो स्मार्ट वर्क क्या है मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनो। Chemistry, फिजिक्स के या फिर बायो में या फिर मैथ में स्मार्ट वर्क करने के लिए अभी जो आपके लिए जो वैलिड पॉइंट है वह आपको लिमिटेड चैप्टर, लिमिटेड कंटेंट को कवर करना है, यह है मेन पॉइंट। सेकंड है जितने भी हाई वेटेज चैप्टर है, फिजिक्स हो, Chemistry हो, अभी मैं Chemistry की बात कर रहा हूँ, वो मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा। उन हाई वेटेज चैप्टर को जो भी 4-5 साल के पेपर है उनसे मैं एनालिसिस कर कर आया हूँ, आपको कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं है, मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनो। उन हाई वेटेज चैप्टर को अगर आप पढ़ोगे ना तो आप डेफिनेटली 66 में से 60 प्लस तो ला ही लाओगे। ओके, और हाँ ये भी पता होगा आपके पास अभी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आपके लिए बहुत ही ग्रेटेस्ट न्यूज़ है। ओके, अभी बताता हूँ कि आपको क्या करना है। आपको फास्ट टारगेट रखना है कि आपको कौन सी फील्ड में सिलेक्शन लेना चाहे, वेटरनरी, एग्रीकल्चर, फिशरी, फॉरेस्ट्री, कौन सी में। मैंने ऑलरेडी एक डेडिकेटली वीडियो बना चुका हूँ, यानी कि जो भी आपका सिलेक्टेड चैप्टर है chemistry, physics, bio, sorry veterinary, agriculture, forestry, fishery में, उनमें मैं मिनिमम कट ऑफ किया जाएगा। अगर आप उन कट ऑफ को टारगेट रखोगे ना तब आप इजीली क्रैक कर पाओगे। अगर आप उस वीडियो को अभी तक नहीं देखे हो, डिस्क्रिप्शन में वो प्लेलिस्ट दे दूंगा, जाकर देख लेना। ओके, अब बताता हूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट Chemistry के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर क्या है, यानी कि कौन कौन सी चैप्टर बहुत ही ज़्यादा है जिसमें 90% क्वेश्चन आता है। ओके, अभी आपके पास इतना दिमाग नहीं है, इतना टाइम नहीं है कि 10% को अभी आपको कवर करना है। अभी आपको जो डेढ़ महीना बाकी है ना, उन 30 दिन में आपको ये जो हाई वेटेज चैप्टर कवर करना है और 15 दिन में अभी जो 10% बक-, बचा है ना उसे कवर करना है। वो कैसे कवर करना है बताना हूँ, ध्यान से सुनो। कुछ चैप्टर है स्ट्रक्चर ऑफ एटम, उनमें 2019 से लेकर 2023 तक मैंने जितना भी एनालिसिस किया है, 4 से लेकर 5 क्वेश्चन, मिनिमम 4 क्वेश्चन, मैक्सिमम 5 क्वेश्चन ही आता है। ये है मोस्ट इंपोर्टेंट और इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आता है एटॉमिक स्ट्रक्चर में।
सेकंड है केमिकल बॉन्डिंग। इनमें से कुछ ही क्वेश्चन, कुछ ही पैटर्न है वो मैं जिन मतलब जिस स्टूडेंट ने नोट्स लिया है या फिर गाइडेंस लिया है उन्हें अच्छे से पता होगा कि कुछ ही पैटर्न है वो डायरेक्ट वहाँ से क्वेश्चन पूछता है। कितना क्वेश्चन पूछता है? तीन से लेकर मिनिमम तीन, मैक्सिमम चार। उसी तरह रिडक्स रिएक्शन में मिनिमम तीन, मैक्सिमम चार। स्टेट्स ऑफ मैटर में मैक्सिमम तीन क्वेश्चन पूछा था दो हज़ार उन्नीस से लेकर तेईस तक। उसी तरह पीरियोडिक टेबल में मिनिमम चार से लेकर पाँच तक क्वेश्चन पूछा है। और एनवायरमेंटल Chemistry में जो भी उसके अंदर आता है ना, hydrogen, polymer, surface chemistry, D and F block, S and P block, एक दो तीन चार पाँच छः, इन छः चैप्टर में चौदह से लेकर पंद्रह क्वेश्चन, ये जो थियोरेटिकल पोर्शन है ना, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। और एक चैप्टर है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, जिसमें से फोर क्वेश्चन यहाँ पे डेफिनेटली आता है। और हाँ, ये बता रहा हूँ, ये जो पांच चैप्टर है ना, structure of atom, chemical bonding, redox reaction, states of matter, periodic table, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे मैक्सिमम क्वेश्चन आएगा। ओके, और आपके लिए गुड न्यूज़ ये है, मैं फिर से बता रहा हूँ, मैंने ऑलरेडी ये जो प्रीवियस पेपर है, नोट्स और जहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, पर्सनल गाइडेंस या फिर नोट्स, सब कुछ अवेलेबल है। मैंने ऑलरेडी सब कुछ इंक्लूड कर दिया है। आपको थोड़ा सा पेमेंट देना है, वो पेमेंट अगर आप चाहो तो डिस्काउंट में कर सकते हो, क्योंकि एग्जाम बहुत कम टाइम है। मैं चाहता हूँ आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन। ओके, अभी आप पूरी सिलेबस के पीछे भागोगे तब आपका सिलेक्शन नहीं होगा। मैं फिर से बता रहा हूँ, मैं इसलिए ये बता रहा हूँ कि मैं नहीं चाहता हूँ मैं, मेरा जिस वजह से सिलेक्शन नहीं हुआ था, जिस वजह से मुझे गाइडेंस नहीं मिला था, आपका भी सेम गलती करो, आप भी अपना टाइम वेस्ट करो। ये जो नंबर है nine double three seven eight five zero three nine four, इस नंबर पे मुझे कॉल करके गाइडेंस या फिर नोट्स ले सकते हो। नहीं तो डिस्क्रिप्शन में मुझे अपना, मैंने ऑलरेडी सब कुछ बता दिया है, गाइडेंस या फिर नोट्स, वहाँ पर मुझे व्हाट्सएप पर डीएम करके ये जो जितना ही बता दिया उसके साथ एक्स्ट्रा जो टेन परसेंट क्या पढ़ना है वो भी मैंने ऑलरेडी इंक्लूड किया है, और क्या पढ़ना है प्रीवियस पेपर सब कुछ पर्सनल गाइडेंस में मैंने इंक्लूड किया है। क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है जिस स्टूडेंट को पता है वो डेफिनेटली क्लियर कर लेगा। और पर्सनल गाइडेंस में मैंने सब कुछ बताया है कि कैसे आप इजीली क्रैक कर सकते हो, कैसे आप कम टाइम में कम पढ़ के लिमिटेड कंटेंट लिमिटेड सब्जेक्ट में हंड्रेड परसेंट क्लियर कर सकते हो। अगर आप चाहते हो तो ले सकते हो, अगर आपके पास नहीं है पैसा तो मुझे इस नंबर पर कॉल करके कुछ डिस्काउंट भी ले सकते हो। और उसके बाद भी आपके पास कुछ भी पैसा नहीं है, ये जो चैप्टर दिया है उसे पढ़ो, क्योंकि मैं चाहता हूँ आपका सिलेक्शन हो सके। लेकिन अगर आप गाइडेंस या फिर नोट लोगे तो आपको बहुत सारे हेल्पफुल मिलेगा। अब डेढ़ महीने में इजीली आप अपना जो टारगेट है एग्रीकल्चर, वेटरनरी, फॉरेस्ट्री, फिशरी और बायोटेक्नोलॉजी में टॉप स्कोर कर सकते हो। मुझे आशा है OUAT UG में Chemistry पोर्शन के लिए कैसे टॉप करना है मैंने सब कुछ सीक्रेट बता दिया। और हाँ, जिन्होंने भी पर्सनल गाइडेंस लिया है उनके लिए सीक्रेट स्ट्रेटजी एग्जाम से पाँच दिन पहले क्या करना है वो मैं डिस्कस करूंगा उसी पे, वहाँ पर आप कॉन्टैक्ट रहेगा जो भी गाइडेंस ग्रुप है। ओके, अगर आप नहीं लिए हो तो आप खुद से पढ़ो, अगर आप चाहते हो लेना पर्सनल गाइडेंस मुझे कॉल करके ले सकते हो, क्योंकि मैं चाहता हूँ अभी जितने भी टाइम है आप उस टाइम की यूटिलाइज करो, आपका सिलेक्शन ले जाओ। आज के इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, कीप स्माइलिंग।